Hello everyone, good morning and welcome back to my channel. आप सब फ्रेंड कैसे हो? आई होप मेरे सारे फ्रेंड अच्छे ही होंगे और हम लोग भी सब ठीक है। अभी तो छः बज रहे तो चलिए टिफ़िन बना लेती हूँ। अभी भी सब लोग सोए हैं और आज टिफ़िन में बन रहे छोले। निशा को ना छोले के साथ चावल बहुत ज़्यादा पसंद है और मुझे भी। मेरा घर पे हम तीनों ही पसंद करते हैं, लेकिन मेरा हस्बैंड को बिल्कुल पसंद नहीं है। तो उसके लिए तो दूसरा कुछ बनाना ही पड़ेगा सब्ज़ी। रोटी के साथ फिर भी थोड़ा बहुत खा लेते हैं, लेकिन चावल के साथ उसको बिल्कुल पसंद नहीं है। बिट्टू को चावल इतना ज़्यादा पसंद नहीं है, रोटी ना बहुत ज़्यादा पसंद है। अभी तो दोपहर में वो रोटी खाते हैं, चावल लगभग छोड़ ही दिया है। हमारा दोपहर में कोई रोटी नहीं खाता है, लेकिन उसको रोटी चाहिए। तो अभी तो मुझे डेली बनाना पड़ रहा है। तो चलिए मैं अभी ब्रेकफास्ट बना लेती हूँ। आज ब्रेकफास्ट में है इडली और नारियल चटनी। निशा को नहीं खाना है, निशा को दूध और ड्राई फ्रूट खा के जाना है। मैं ना तीन से ज़्यादा नहीं खा पाती हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा चार। आज नारियल चटनी है तो इसलिए चार खाऊंगी। और मेरा हस्बैंड भी सेम, उसको भी तीन चार ही बस हो गया। और बिट्टू ज़्यादा से ज़्यादा पाँच खाते हैं, उससे ज़्यादा खा ही नहीं पाते हैं। तो दो बार तो बिठाना पड़ेगा, दो बार बिठाऊंगी तो रह तो जाएगा। तो चलिए मेरा तो भर के हो गया है, अभी स्टीम करने के लिए दे देती हूँ। जिस दिन ब्रेकफास्ट में इडली बनते हैं उस दिन मतलब सुबह का जो काम है बहुत ही हल्का रहता है। सिर्फ भरो और स्टीम करने के लिए छोड़ दो। छोले भी उबालने के लिए दे दिया। तो चलिए मैं आटा गूंद लेती हूँ। और ये आटा गूंदने का जो पत्र आप लोग देख रहे हो ना, मैं दो दिन पहले लिया था। तो ये ना मुझे पहले तो सही लगा, लेकिन अभी लग रहा है थोड़ा बड़ा हो गया। तो अभी तो दिखने में बहुत ही सुंदर है, रिटर्न करने के लिए भी मन नहीं हो रहा है। आज तो आटा गूंद लिया है, लेकिन धो के रख दूँगी, पूजा पे काम आ जाएगा। बड़ा सोच के तो लिया था, लेकिन बहुत ही ज़्यादा बड़ा हो गया। थोड़ा बड़ा होता है क्या होता है, गूंदने के टाइम ना आटा नीचे नहीं गिरता है, लेकिन ये तो <laughs> बहुत ही ज़्यादा बड़ा हो गया। इडली भी स्टीम करके हो गया है। अभी छोले के लिए मैं कंदा वगैरह काट लेती हूँ।
आज ना कांदा लहसुन दे के बनाऊंगी। अदरक जीरा से भी बहुत अच्छा बनता है। और मैं ना हमेशा टोमेटो हम्म, धो लेती हूँ काट के। अंदर का जितना सारा सीड्स है वो निकल जाता है और ये हेल्थ के लिए अच्छा भी है। जिसका स्टोन का प्रॉब्लम है उसके लिए तो बहुत अच्छा है। और इडली ना अभी भी गर्म है तो अभी तो नहीं निकलेगा अच्छे से तो रख देती हूँ, तब तक मैं छोले बना लेती हूँ। छोले के लिए मैं आखा गरम मसाला और तेज़पत्ता ऐड किया है, उसके ऊपर ओनियन। मैं कभी कभी ना कड़ी पत्ता से बनाती हूँ तो आज तेज़पत्ता से बना रही हूँ। और कुटी हुई लहसुन, अदरक जीरा का पेस्ट, टोमेटो, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। मैं ना गरम मसाला का पाउडर यूज़ नहीं करती, मुझे इतना ज़्यादा पसंद नहीं है। आप लोग चाहे तो गरम मसाला का पाउडर यूज़ कर सकते हैं। मेरे लिए जो आखा गरम मसाला मैं यूज़ करती हूँ वही काफ़ी है। नहीं तो ना पूरा सब्जी में गरम मसाला का ही खुशबू आता है तो वो हिसाब से मैं यूज़ नहीं करती हूँ ज़्यादा। और मसाला को ना अच्छे से पकाना है। मसाला को ना स्लो करके पकने दिया है। अभी इडली ठंडा हो गया, निकल लेती हूँ। और बिट्टू भी रेडी हो गया। टिफ़िन तो लेके नहीं जाएगा, लेकिन इडली खा के जाएगा तो चलिए उसको दे देती हूँ। ब्रेकफास्ट करने के बाद दोपहर में क्या सब्ज़ी बनाऊंगी वो देखूंगी। ये देखिए मसाला आधा पका है, अभी थोड़ा सा पानी देखिए अच्छे से पकाऊंगी। मसाला जितना अच्छे से पकेगा सब्जी का स्वाद उतना अच्छा आता है। अभी मेरा हस्बैंड को और बिट्टू को दोनों को ब्रेकफास्ट दे दिया, क्योंकि उसको ना बहुत ज़्यादा भूख लग रहा है। तो मैं बोला तुम भी उसके साथ खा लो। और ये देखिए मेरा मसाला पक गया है, मसाला से ऑयल अलग हो गया। जब मसाला से ऑयल अलग हो जाता है तभी समझने का मसाला अच्छे से पक गया है। और मैं अभी पानी ऐड इसलिए नहीं किया क्योंकि थोड़ा सा छोले ना मैश करना है। मैं कभी-कभी ना मिक्सर में पीस लेती हूँ, लेकिन अभी मिक्सर में पीसना छोड़ ही दिया है। ग्लास की मदद से ही मैं मैश कर लेती हूँ। और ऊपर से थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड कर दिया। इस टाइम पे अगर चाहे तो थोड़ा सा बटर भी ऐड कर सकते हैं, मैं नहीं किया है। बटर ऐड करेगा ना तो उसका स्वाद और भी बढ़ जाता है। निशा का तो टिफ़िन पैक कर दिया है और वो अभी पाँच मिनट में रेडी होके जाएगा, उसके बाद मैं नाश्ता करूँगी। सबका तो हो गया, अभी मेरा ही बाकी है। आज ना बाल धोया है, अभी तक बाल गीला ही है क्योंकि खाना पकाने के टाइम इतना गर्म लगता है, फोल्ड करके रखती हूँ।
अभी मैं गुड़ का चाय पीती हूँ, बहुत ही कम शक्कर से पीती हूँ। और गुड़ जब मैं डालती हूँ तभी तो गैस बंद ही करना पड़ता है, नहीं तो फट जाता है। लास्ट टाइम पे डालती हूँ। तो चलिए मेरा चाय भी बन गया है। अभी मैं इडली, चटनी और चाय खाती हूँ। नारियल चटनी ना मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। आप लोग देख पा रहे हो मैं बहुत ही ज़्यादा लिया है। अभी चार तो लिया है इडली, पता नहीं खा पाऊँगी कि नहीं पाऊँगी। नाश्ता करने के बाद आज पौधा में पानी भी देना है। दो दिन हो गया पानी नहीं दिया है। और सुबह का वेदर हाँ एक था और अभी तो एकदम तेज़ धूप निकला है। ये देखिए। अभी तो चूहा ना पौधा को बिल्कुल नुकसान नहीं पहुँचाते आता है मतलब ऐसा दिखाई देता है उनका चूहा का पॉटी ना नीचे गिरा हुआ दिखता है और तुलसी का पौधा देखिए बहुत अच्छे से ग्रो हुआ है और मनी प्लांट भी। मैं तो दस बारह दिन छोड़ छोड़ के बाहर रख देती हूँ, अभी तो चार पाँच दिन हो गया है, बाहर ही है। तो हिसाब से ये देखिए बहुत ही अच्छे से ग्रीन कलर हो गया है। घर के अंदर रखती हूँ ना दस बारह दिन के बाद हाँ, ऐसा थोड़ा सा तो पत्ता पीला हो जाता है कभी कभी पत्ता सूख भी जाते हैं। सदाबहारी का हाँ, पौधा भी देखिए मुरझा गया है। दो दिन पानी नहीं दिया ना और ये पौधा थोड़ा सा बड़ा हो गया। मिट्टी तो एकदम सूख गया था। तो चलिए मैं वीडियो यही पे एंड करती हूँ। अगला वीडियो में फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। बड़ा पट का जो मनी प्लांट है वो भी बहुत अच्छे से ग्रो हुआ है। बहुत दिन हो गया, बीस दिन हो गया, बाहर ही रख।